दोस्तों ये वीडियो लखनव चारवाग रेलवे स्टेशन का है आज के समय इनकी संक्या हर रोज बढ़ती ही जा रही है कहीं न कहीं प्रती एक दिन किसी न किसी के साथ लूट पात की खवर आती है तो किसी के साथ मार्केट की इस तरह की खवर बहुत ही सुनने को आपको मिलती ही होंगी जो कि यहीं रेलवे स्टेशन लखनव चार वाग में होता है दोस्तों इनका हर रोज का यही धंदा है नहीं पैसा है यहीं लोग यहीं पर रेलवे स्टेशन के चारों तरफ घूंते रहते हैं और जैसे ही कोई नया सायर का व्यक्ति आता है उसको बहला फसला कर अपनी बातों में ले जाकर और उसके साथ लूट पात कर लेते हैं वीडियो में देख सकते हैं आप लोग चारों तरफ इनका ऐसा ही गेंग होता है पूरा इनका ग्रूप होता है और ऐसे ही रेलवे स्टेशन के चारों तरफ ये लोग भूनते रहते हैं जैसे ही कोई वेक दिन के चंगल में फच जाएगा तो ये लोग पाटोर या रिक्सा के माद्दिम से कहीं एक कांत सहर के बाहर ये लोग ले जाते हैं और उसके साथ लूट बात करते हैं आप वीडिए में देख सकते हैं जूम कर के मैंने आपको दिखाया ये लोग इनका पूरा गुरॉप होता है और इसी तरह लोगों से ये खुद बात करते हैं अगर कोई इनको होटल में ले जाने की बात करता है तो ये लोग उनके साथ नहीं जाते हैं ये लोग खुद अपने होटल में ले जाने की बात करते हैं और उनको इस तरह बहला कर कहीं एकांट सेके में ले जाते हैं लूट पात कर लेते हैं बस यहीं इनका हर रोज का धंदा है यही पेसा है मेरा मकसद सिर्फ आपको जानकारी देना है ताकि आप लोग इन लोगों से एलर्ट रहें बचके रहें जब भी आप कहीं जाएं रेलबे स्टेशन को भी या फिर लकनोग देली इस तरह से वहां पे लोग ये देखने को मिल ही जाते हैं और कहीं ना कहीं कोई ना कोई इनके जाल में फस जाता और उसके साल लूट पात आप वीडियो में साफ साफ देख सकते हैं कि एक लड़का इसके बातों में आ गया है और देख सकते हैं आप लोग बैठ गये हैं और दोनों लोग जा रहे हैं तो देख सकते हैं यह लड़का तो पक्का फस गया इसके साथ पक् पहले यह लोग यहीं पर मेट्रो स्टेशन के नीचे यहीं पर सामने इनका डेरा हुआ करता था इनकी पूरी टीम यहीं पर रहा करती थी और लेकिन अब इसके दूसरी अपोजिट साइड रहते हैं यह लोग बहां पर इनका पूरा गुरुप रहता है कि रेट लाइट एरि पागल है कि इतना घिनावना काम करते हैं बो भी 24o घंटे यहां पर इनकी पूरी टीम रहते हैं तो दोस्तों मेरा ज्यादा से ज्यादा यहीं मकस्त रहता है कि आप लोगों को जानकारी देना ताकि आप जहां कहीं भी जाएं सुरच्छित रहें और अपनी जिम्मेदारी अपने हाथ में इस वीडियो को इतना पारल करें ताकि यह जनकारी पूरे देश में पहुंच सके और ज्यादा से ज्यादा लोग इन लोगों से बच सकें आप ध्यान से देख सकते हैं सामने या एक लड़की आपको दिख रही होगी जो कि चहरे पर कपड़ा बांदे हुए ह डाटा बांदे हुए देख सकते हैं आप लोग जूम करके मैंने आपको दिखाया हुआ है लेकिन यहाँ पर इसकी डील नहीं होती है किसी से इसलिए यह भी भी यहाँ पर घूम रहे हैं आप लोग वीडियो में साप साप ध्यान से देख सकते हैं मैंने बिलकुल जूम करक कि आपको दिखाया इसी को कहते हैं रेड लाइट एरिया लखलू चार बाक तो जनकारी कैसे लिए कि कमेंट करके जरूर बताएगा बाकी मिलते हैं ऐसे इनफॉर्मल वीडियो के साथ अगली वीडियो